हेलो दोस्तों, सब्सक्राइब करें हमारे YouTube channel Sankalp coaching Ganganagar को और साथ में लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे कि हमारी आने वाली नई वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे सबसे पहले।
हमारा पहला क्वेश्चन है, हाल ही में सुल्तान अजलान शाह कप किस देश ने जीता है? सुल्तान अजलान शाह कप किस देश ने जीता है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है दक्षिण कोरिया। अभी हाल ही में दक्षिण कोरिया ने सुल्तान अजलान शाह कप जीता है। दक्षिण कोरिया ने भारतीय पुरुष हॉकी टीम को 28वें Sultan Azlan Shah cup hockey tournament के फाइनल में हरा करके यह कप जीता है। इस कप के जीतने के साथ ही उसने 9 साल बाद, यानी दक्षिण कोरिया ने 9 साल बाद यह खिताब अपने नाम किया है। इससे पहले दक्षिण कोरिया 2010 में भारत के साथ संयुक्त विजेता बना था। हमारा दूसरा क्वेश्चन है, यूएनसीसीडी के पार्टियों के सम्मेलन के चौदहवें स्तर की मेजबानी कौन करेगा? इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है भारत। कि भारत यूएनसीसीडी के पार्टियों के सम्मेलन के चौदहवें स्तर की मेजबानी करेगा। भारत भूमि क्षरण और मरुस्थलीकरण के मुद्दे पर मरुस्थलीकरण का मुकाबला करने के लिए संयुक्त राष्ट्र संघ के पार्टियों के सम्मेलन के चौदहवें स्तर की को आयोजित करेगा, जिसमें 100 से अधिक देशों की भागीदारी होगी। इसके अक्टूबर 2019 में आयोजित होने की संभावना है। उन्नीस सौ चौरानवे में स्थापित यूएनसीसीडी में एक सौ सत्तानवे दल है, जो भूमि और मिट्टी की उत्पादकता को बनाए रखने और बहाल करने और सूखे के प्रभावों को कम करने की दिशा में काम कर रहे हैं। हमारा तीसरा क्वेश्चन है, हाल ही में भारत का दूसरा रक्षा नवाचार केंद्र कहाँ स्थापित किया जाएगा? दूसरा रक्षा नवाचार केंद्र कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है नासिक। कि अभी हाल ही में भारत का दूसरा रक्षा नवाचार केंद्र नासिक महाराष्ट्र में स्थापित किया जाएगा।
महाराष्ट्र के नासिक, महाराष्ट्र का नासिक तमिलनाडु के कोयम्बटूर के बाद देश का दूसरा रक्षा नवाचार केंद्र होगा। नासिक में रक्षा नवाचार हब देश के रक्षा क्षेत्र में स्थानीय उद्योगों और उद्यमियों की मदद करेगा। रक्षा नवाचार हब पैंतीस हजार करोड़ रुपए के वार्षिक हथियारों के निर्यात को प्राप्त करने की योजना है। और बात करें नासिक की, तो नासिक जो कि महाराष्ट्र में है और गोदावरी नदी के किनारे पर स्थित है। नासिक गोदावरी नदी के किनारे पर महाराष्ट्र में स्थित है। हमारा चौथा क्वेश्चन है, हाल ही में Laureus world comeback of the year, Laureus world comeback of the year award से नामांकित होने वाली पहली भारतीय एथलीट कौन है? तो पहली भारतीय एथलीट कौन बनी है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है विनेश फोगाट। अभी हाल ही में Vinesh Phogat Laureus world comeback of the year award में नामांकित होने वाली पहली भारतीय एथलीट बनी है। विनेश फोगाट को 2018 में इस अवार्ड के लिए नामांकित किया गया। वे इस अवार्ड के लिए नामांकित होने वाली पहली भारतीय एथलीट है। हमारा पांचवा क्वेश्चन है, हाल ही में सातवीं एशियन भारत पर्यटन मंत्रियों की बैठक कहाँ आयोजित की गई? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है वियतनाम। कि सातवीं एशियन भारत पर्यटन मंत्रियों की बैठक कहाँ आयोजित की गई? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है वियतनाम। वियतनाम में अभी हाल ही में सातवीं एशियन भारत पर्यटन मंत्रियों की बैठक आयोजित की गई थी। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है वियतनाम। हमारा छठा क्वेश्चन है, हाल ही में भारत के सबसे कम उम्र कम उम्र के ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है डी गुकेश। डी गुकेश अभी हाल ही में भारत के सबसे कम उम्र के ग्रैंड मास्टर बने हैं।
तमिलनाडु के डी गुकेश ने देश में सबसे कम उम्र में ग्रैंड मास्टर बनने का गौरव हासिल कर लिया। उन्होंने 12 साल 7 महीने 17 दिन में ग्रैंड मास्टर बनकर पिछले साल जून में ग्रैंड मास्टर बने रमेश बाबू प्रज्ञानंद का रिकॉर्ड तोड़ा है। रमेश बाबू 12 साल 10 माह 13 दिन में ग्रैंड मास्टर बनी थी। तो इसके साथ ही एक क्वेश्चन और बन गया कि डी गुकेश ने सबसे कम उम्र के ग्रैंड मास्टर बनकर किसका रिकॉर्ड तोड़ा है? तो रमेश बाबू प्रज्ञानंद का। हमारा सातवां क्वेश्चन है, हाल ही में सभी महाद्वीपों में सात सबसे ऊंची चोटियों और ज्वालामुखी शिखरों पर चढ़ने वाले विश्व के सबसे कम उम्र के पर्वतारोही कौन बने हैं? विश्व के सबसे कम उम्र के पर्वतारोही कौन बने हैं? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है सत्यरूप सिद्धांत। सत्यरूप सिद्धांत। अभी हाल ही में सत्यरूप सिद्धांत सभी महाद्वीपों में सात सबसे ऊंची चोटियों और ज्वालामुखी शिखरों पर चढ़ने वाले विश्व के सबसे कम उम्र के पर्वतारोही बने हैं। सत्यरूप सिद्धांत ने यह कारनामा 35 वर्ष और दो सौ बासठ दिन की उम्र में किया। इससे पहले अगर हम बात करें कि सबसे कम उम्र के पर्वतारोही बने थे ऑस्ट्रेलिया के डेनियल बुल, जिन्होंने यह कारनामा 36 वर्ष एक सौ सत्तावन दिन की आयु में किया था। तो डेनियल बुल ने यह कारनामा 36 वर्ष एक सौ सत्तावन दिन की आयु में किया और उनका रिकॉर्ड तोड़ा सत्य रूप सिद्धांत ने, जिन्होंने यह कारनामा 35 वर्ष और दो सौ बासठ दिन की उम्र में किया है। हमारा आठवां क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के राष्ट्रपति ने जी सेवेंटी सेवन समूह की अध्यक्षता संभाली है? किस देश के राष्ट्रपति ने जी सेवेंटी सेवन समूह की अध्यक्षता संभाली है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है फिलिस्तीन। किस देश के राष्ट्रपति ने? फिलिस्तीन। अभी हाल ही में फिलिस्तीन के राष्ट्रपति महमूद अब्बास ने महमूद अब्बास ने जी सेवेंटी सेवन समूह की अध्यक्षता संभाली है।
G seventy seven G seventy seven समूह की स्थापना मुख्य रूप से उन्नीस में सेवेंटी सेवन सदस्यों के द्वारा की गई, लेकिन वर्तमान में इसका विस्तार एक सौ चौंतीस मुख्य रूप से विकासशील देशों में हुआ है। हमारा नौवां क्वेश्चन है, इकतीस मार्च 2019 को वायुसेना का मिग 27 मिग 27 लड़ाकू विमान राजस्थान के किस स्थान पर दुर्घटनाग्रस्त हो गया? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है गोदाना या गोढ़ाना बांध के पास 31 मार्च 2019 को वायुसेना का मिग 27 लड़ाकू विमान दुर्घटनाग्रस्त हो गया था। ये जो मिग 27 लड़ाकू विमान है ये सिरोही जिले की शिवगंज तहसील के गोढ़ाना, शिवगंज तहसील में स्थित गोढ़ाना बांध के पास दुर्घटनाग्रस्त हुआ है। अगर आपको याद हो तो 8 मार्च 2019 को एक और लड़ाकू मिग विमान मिग 21, मिग 21 बीकानेर के शोभासर गांव के पास दुर्घटनाग्रस्त हुआ था और अभी हाल ही में ये दूसरी घटना है। पहली घटना 8 मार्च को बीकानेर में हुई थी, वो था मिग 21 और ये है मिग 27। अगर हम बात करें सिरोही की तो राजस्थान की सबसे ऊंची चोटी गुरु शिखर सिरोही में स्थित है। राजस्थान की सबसे ऊंची चोटी गुरु शिखर माउंट आबू सिरोही में स्थित है। राजस्थान में एकमात्र ऐसी झील जिसका जल सर्दियों में जम जाता है, नक्की झील, वो भी माउंट आबू सिरोही में स्थित है। आबू दिलवाड़ा के मंदिर सिरोही में स्थित है, जिन्हें कभी कर्नल जेम्स टोड ने हिंदू ओलंपस कहा था। सिरोही का संस्थापक है सहसमल। सिरोही का संस्थापक है सहसमल। सिरोही का शुभंकर है जंगली मुर्गी। सिरोही का शुभंकर है जंगली मुर्गी। एक और सिरोही पर क्वेश्चन कि राजस्थान में एकीकरण के समय 19 रियासतें थी और प्रत्येक रियासत सात चरण के अंदर शामिल हुई। तो अगर क्वेश्चन आए कि राजस्थान में 19 रियासतों में ऐसी कौन सी रियासत थी जो सबसे लास्ट में राजस्थान में शामिल हुई, तो वो थी सिरोही। और सिरोही वो रियासत है जो एकीकरण के एक चरण में नहीं दो चरणों में शामिल हुई थी, क्योंकि छठे चरण में सिरोही तो मिल गई थी लेकिन उसका आबू दिलवाड़ा नहीं मिला और उसको सातवें चरण में मिलाया गया था। तो सिरोही वो रियासत है जो लास्ट में शामिल हुई और सिरोही वो रियासत है जो दो भागों में शामिल हुई थी एकीकरण के समय।
हमारा दसवां क्वेश्चन है, हाल ही में भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड के द्वारा राजस्थान के किस जिले में सैन्य उपकरण की मेंटेनेंस और रिपेयरिंग यूनिट स्थापित की गई? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है जोधपुर। अभी हाल ही में भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड के द्वारा राजस्थान के जोधपुर जिले में सैन्य उपकरण की मेंटेनेंस और रिपेयरिंग यूनिट स्थापित की गई है। बात करें थोड़ी सी जोधपुर की, तो जोधपुर का शुभंकर है कुरंजा। जोधपुर का शुभंकर है कुरंजा। ना याद रहे तो अपने बोलते हैं ना कि राजस्थान में सबसे ज्यादा कुरंजा पक्षी खिंचन फलोदी जोधपुर में आते हैं, तो जोधपुर का शुभंकर है कुरंजा। जोधपुर राजस्थान का क्षेत्रफल में सबसे बड़ा संभाग है। जोधपुर राजस्थान का क्षेत्रफल में सबसे बड़ा संभाग है। जोधपुर का संस्थापक तो राव जोधा। जोधपुर का संस्थापक तो राव जोधा है। जोधपुर राजस्थान का क्षेत्रफल में सबसे बड़ा संभाग है। जोधपुर को सूर्य नगरी के उपनाम से जाना जाता है। जोधपुर को सूर्य नगरी के उपनाम से जाना जाता है। सूर्य नगरी जोधपुर को कहते हैं, सुवर्ण नगरी तो जालोर को कहते हैं, तो स्वर्ण नगरी जैसलमेर को कहते हैं। स्वर्ण नगरी जैसलमेर को कहते हैं। मरुस्थल का प्रवेश द्वार जोधपुर को कहते हैं। मरुस्थल का केंद्र भी जोधपुर को कहते हैं। मरुस्थल का प्रवेश द्वार जोधपुर को कहते हैं। मरुस्थल का केंद्र भी जोधपुर को कहते हैं। हमारा ग्यारहवां क्वेश्चन है, हाल ही में भारत में देसी बोफोर्स के नाम से विख्यात धनुष तोप राजस्थान के किस स्थान पर सर्वप्रथम स्थापित की जाएगी? इस क्वेश्चन का सही आंसर है कोणार्क जोधपुर। कोणार्क जोधपुर में भारत में देसी बोफोर्स के नाम से विख्यात धनुष तोप सर्वप्रथम स्थापित की जाएगी। भारतीय सेना को करीब 32 साल भारतीय सेना को करीब 32 साल बाद नई स्वदेशी तोप धनुष मिल रही है। देसी बोफोर्स तोप के नाम से मशहूर धनुष तोप 40 किलोमीटर तक मार कर सकती है। सेना को फिलहाल 6 धनुष तोप दी जाएगी। जबलपुर में स्थित गन कैरिज फैक्ट्री ने धनुष तोप को तैयार किया है। और अगर हम वर्तमान की बात करें तो वर्तमान में पाकिस्तान से निपटने के लिए स्वीडिश बोफोर्स तोपें बॉर्डर पर तैनात है, जो कि भारतीय सेना में उन्नीस सौ सत्तासी में शामिल हुई थी।
हमारा बारहवां क्वेश्चन है, हाल ही में 27 मार्च को केंद्र सरकार द्वारा जारी अधिसूचना के अनुसार राजस्थान के न्यायाधीश R S Chauhan R S Chauhan को किस हाईकोर्ट का कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है तेलंगाना हाईकोर्ट। इस क्वेश्चन का आंसर है तेलंगाना हाईकोर्ट कि अभी हाल ही में आर एस चौहान को तेलंगाना हाईकोर्ट का मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया है। और अगर हम बात करें तेलंगाना की, तो तेलंगाना भारत का उनतीसवां राज्य बना है। तेलंगाना भारत का उनतीसवां राज्य बना है 2 जून 2014 को। आंध्र प्रदेश से ये अलग हुआ। आंध्र प्रदेश और तेलंगाना दोनों की 10 वर्षों तक राजधानी रहेगी हैदराबाद। 10 वर्ष के पश्चात तेलंगाना की रहेगी हैदराबाद और आंध्र प्रदेश जिसका नया नाम है सीमांध्र, उसकी राजधानी बन जाएगी अमरावती। उसकी राजधानी बन जाएगी अमरावती। तेलंगाना जब नहीं बना था 2 जून 2014 से पूर्व, तो आंध्र प्रदेश भारत का क्षेत्रफल की दृष्टि से चौथा सबसे बड़ा राज्य था, परंतु जैसे ही आंध्र प्रदेश से तेलंगाना अलग हुआ तो वर्तमान में चौथे नंबर पर आ गया उत्तर प्रदेश। भारत का क्षेत्रफल में सबसे बड़ा राज्य अगर कोई पूछे तो राजस्थान, दूसरा मध्य प्रदेश, तीसरा महाराष्ट्र और चौथा है उत्तर प्रदेश, जबकि पहले कभी चौथे नंबर पर आंध्र प्रदेश होता था। एक बार फिर मैं इन क्वेश्चनों को रिपीट कर रहा हूं, जैसे मैं क्वेश्चन बोलता हूं आपके दिमाग में आंसर आ जाना चाहिए। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में सुल्तान अजलान शाह कप किस देश ने जीता है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है दक्षिण कोरिया। तो दक्षिण कोरिया ने सुल्तान अजलान शाह कप भारत को हरा करके यह जीता है। हमारा दूसरा क्वेश्चन है, हाल ही में यूएनसीसीडी के पार्टियों के सम्मेलन के चौदहवें स्तर की मेजबानी कौन करेगा? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है भारत, कि भारत यूएनसीसीडी के पार्टियों के सम्मेलन के चौदहवें स्तर की मेजबानी करेगा। हमारा तीसरा क्वेश्चन है, हाल ही में भारत का दूसरा रक्षा नवाचार केंद्र कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो दूसरा नवाचार केंद्र नासिक महाराष्ट्र में स्थापित किया जाएगा। दूसरा नवाचार केंद्र नासिक महाराष्ट्र। हमारा चौथा क्वेश्चन, हाल ही में Laureus world comeback of year award से नामांकित होने वाली पहली भारतीय एथलीट कौन बनी है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है विनेश फोगाट। आजा आजा।
हमारा पांचवा क्वेश्चन है, हाल ही में सातवीं एशियन भारत पर्यटन मंत्रियों की बैठक कहाँ आयोजित की गई? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है वियतनाम। हमारा छठा क्वेश्चन, हाल ही में भारत के सबसे कम उम्र के ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है डी गुकेश। डी गुकेश भारत में सबसे कम उम्र के ग्रैंड मास्टर बने हैं। हमारा सातवां क्वेश्चन, हाल ही में सभी महाद्वीपों में सात सबसे ऊंची चोटियों और ज्वालामुखी शिखरों पर चढ़ने वाले विश्व के सबसे कम उम्र के पर्वतारोही सत्यरूप सिद्धांत। तो पर्वतारोही कौन है? सत्यरूप सिद्धांत। हमारा आठवां क्वेश्चन, हाल ही में किस देश के राष्ट्रपति ने जी सेवेंटी सेवन समूह की अध्यक्षता संभाली है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है फिलिस्तीन, कि फिलिस्तीन ने जी सेवेंटी सेवन की अध्यक्षता संभाली है। नौवां क्वेश्चन, इकतीस मार्च 2019 को वायुसेना का मिग 27 लड़ाकू विमान राजस्थान के किस स्थान पर दुर्घटनाग्रस्त हुआ? तो सिरोही के गोदाना या गोढाना बांध के पास। दसवां क्वेश्चन, हाल ही में भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड के द्वारा राजस्थान के किस जिले में सैन्य उपकरण की मेंटेनेंस और रिपेयरिंग यूनिट स्थापित की गई? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है जोधपुर। जोधपुर में सैन्य उपकरण की मेंटेनेंस और रिपेयरिंग यूनिट स्थापित की गई है। हमारा ग्यारहवां क्वेश्चन, हाल ही में भारत में देसी बोफोर्स के नाम से विख्यात धनुष तोप राजस्थान के किस स्थान पर सर्वप्रथम स्थापित की जाएगी? तो इस क्वेश्चन का आंसर है कोणार्क जोधपुर। कोणार्क जोधपुर में भारत देसी बोफोर्स के नाम से विख्यात धनुष तोप स्थापित की जाएगी। हमारा बारहवां क्वेश्चन, हाल ही में 27 मार्च को केंद्र सरकार द्वारा जारी अधिसूचना के अनुसार राजस्थान के न्यायाधीश आर एस चौहान को किस हाईकोर्ट का कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया है? तो वो है तेलंगाना हाईकोर्ट। अब वो क्वेश्चन जिसका आंसर आपको कमेंट के माध्यम से बताना था। क्वेश्चन था, हाल ही में किस देश के राष्ट्रपति उमर अल बशीर ने साल भर लंबे आपातकाल की घोषणा की है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है सूडान, कि अभी हाल ही में सूडान देश के राष्ट्रपति उमर अल बशीर ने साल भर लंबे आपातकाल की घोषणा की है। तो इस क्वेश्चन का सबसे पहले आंसर दिया है अभी पिंडार ने, दूसरा नंबर है अनमोल बराड़ का और तीसरा नंबर है अमन चाहर का। आप तीनों को बहुत बहुत बधाई हो। सबसे पहले आंसर दिया अभी पिंडार ने, दूसरा नंबर अनमोल बराड़ और तीसरा है अमन चाहर।
वो क्वेश्चन जिसका आंसर आपको कमेंट के माध्यम से देना है, हाल ही में भारत ने किस देश के साथ तंबाकू निर्यात प्रोटोकॉल पर हस्ताक्षर किए हैं? इस क्वेश्चन का आंसर आपको करंट मतलब कमेंट के माध्यम से देना है। सुबह से ही पाँच बजे वीडियो अपलोड हो जाता है, आप तैयार रहें हमेशा के लिए, हमेशा की तरह। और जिसने अभी तक संकल्प की YouTube channel Sankalp coaching Ganganagar को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लें, और जो इस चैनल से जुड़े हुए हैं वो आगे से आगे इस चैनल के लिंक को ज़रूर शेयर करें। धन्यवाद। आपका दिन मंगलमय हो।